हेलो फ्रेंड, होप कि आप लोग सब अच्छे से होंगे। मैं हूं SAFIQ SHAIKH। आज मैं एच वी ए सी का एक बहुत ही कॉमन टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है एयर हैंडलिंग यूनिट यानी AHU। तो आज सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन देख लेंगे, फिर ये एफसीयू से किस तरह से अलग है वो देखेंगे, फिर ये एक टिपिकल AHU का वर्किंग प्रिंसिपल मैं बताऊंगा। तो दोस्तों ये है इसका definition. Air handling unit are very common in all type of industrial, commercial and residential building. HU is used to reconditioning and circulate air as part of a heating, cooling, ventilation system covering either single or multi, multiple location within a building. एक कह रहा है कि हर तरह के बिल्डिंग यानी इंडस्ट्रियल बिल्डिंग हो गया, कमर्शियल बिल्डिंग हो गया या रेसिडेंटल बिल्डिंग हो गया। जैसे इंडस्ट्रियल बिल्डिंग वो कंपनी वगैरह हो गया जिसमें कुछ प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्ट बनता है। और कमर्शियल बिल्डिंग हो गया जैसे कोई ऑफिस, ऑफिस वगैरह हो गया, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह। उसके बाद रेसिडेंटल बिल्डिंग जहाँ पे हम रहते हैं। इन हर तरह के बिल्डिंग में, बिल्डिंग में से ये AHU जो है बहुत ही कॉमन यूज़ होने वाला एच वी ए सी यूनिट है, ठीक है। और ये क्या करता है, AHU क्या करता है, use to reconditioning and circulate air, मतलब एयर को मतलब रिकंडीशनिंग करना है, मतलब उसको फिल्टर करना, जो हम रूम के अंदर जो हवा लेते हैं उसको फिल्टर करना, उसको ठंडा करना या हीट करना। मतलब आप अगर गर्मी के टाइम में हो तो आपको ठंडा एयर चाहिए, अगर आप ठंड ठंडी के दिन में हो तो आपको गर्म एयर चाहिए और फिल्टर होके चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद क्या करता है, कवरिंग आइदर सिंगल और multiple location within a building. यानी कि इसका क्या मतलब होता है, आइदर ये एक सिंगल, सिंगल जोन यानी एक मान के चलो एक ही हॉल में प्रोवाइड कर रहा है या फिर दो तीन रूम, चार पांच रूम में, इस तरह के बड़ा बड़ा जगह के लिए ये एयर को प्रोवाइड करने, मतलब कंडीशनिंग, रिकंडीशनिंग एयर को प्रोवाइड करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। हम आगे चल के समझेंगे ये किस तरह से करता है, ठीक है, इसमें। और दूसरा बात ये है कि ये किस तरह से फ़ैन कॉइल यूनिट यानी एफसीयू से अलग है। दोस्तों अगर आपने एफसीयू का वर्किंग प्रिंसिपल नहीं मालूम है तो आप मेरे पहले वाले वीडियो में जाके देख सकते हैं कि एफसीयू का वर्किंग प्रिंसिपल लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए समझते हैं, it differ from FCU यानी fan coil unit because an H an AHU system can treat treat outside air while FCU basically recycle और recirculate uh, the existing air within a particular space. क्या बोल रहा है ये कि ये फ़ैन कॉइल यूनिट से अलग कैसे है कि AHU क्या करता है आउटसाइड एयर यानी बाहर के एयर को एयर को ट्रीट करना ट्रीट करता है, ठीक है। और एफसीयू क्या करता है, वो अंदर के एक पर्टिकुलर स्पेस को रिसर्कुलेट करता है, यानी वही हवा को देता है, फिर वही हवा को अंदर से लेता है, फिर देता है, ऐसा करता है। और AHU क्या करता है, बाहर के एयर को लेता है, ठीक है, फिर अंदर को देता है, ऐसा अलग सिस्टम है, हम समझेंगे, ठीक है। तो उसके बाद दूसरा डिफरेंस क्या है, AHU basically connected connected to and work work as part of an overall HVAC system, पूरा एच वी सी सिस्टम का ये एक पार्ट है, जबकि whereas the FCU can function function और भी और भी installed as a stand alone unit, ठीक है। तो ये क्या करता है, एफ सी यू क्या है कि ये एक अकेला भी काम कर सकता है, ठीक है, एक, एक सिंगल जोन के लिए। दोस्तों ये एक AHU का डायग्राम है, ठीक है। इसमें मैं अपना मेन मेन पार्ट इसका पहले बता देता हूँ। ये, ये डैम्पर होता है और ये डैम्पर होता है, ये, ये भी डैम्पर होता है, ये तीनों डैम्पर होते हैं। उसके बाद ये कूलिंग कॉइल होता है और ये हीटिंग कॉइल होता है, ठीक है। उसके बाद ये सप्लाई फ़ैन होता है, ठीक है, और इस जगह में फ़िल्टर लगा होता है, ठीक है। उसके बाद ये रिटर्न फ़ैन होता है और ये डक्ट होता है, ये भी, ठीक है, ये भी डक्ट होता है। तो दोस्तों होता क्या है, ये, ये सप्लाई एयर है और ये सप्लाई डक्ट के थ्रू रूम में जाता है, जिस रूम में हमको एयर चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये रूम का एयर जो रिटर्न वापस रिटर्न होके इधर आता है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद ये होता है हमारा एग्जॉस्ट एयर, जो एयर हमको नहीं चाहिए वो हम एटमॉस्फेयर में वापस भेज देते हैं। और फिर ये क्या है, फ्रेश, फ्रेश एयर होता है, ठीक है। फ्रेश एयर हमको कितना चाहिए हम लेते हैं। तो होता क्या है कि पहले ये जब फ़ैन चलता है, ठीक है, तो ये हवा यहाँ से खींचता है, ठीक है, यहाँ से फ्रेश एयर खींचता है, ठीक है। हमको कितना चाहिए ये डैम्पर से हम सेट कर सकते हैं कि हमको कितना फ्रेश एयर चाहिए। उसके बाद ये डैम्पर से हम सेट कर सकते हैं कि हमारा रिटर्न कितना एयर हम लेंगे लेंगे इस दोनों को मिक्स करके, ठीक है। यहाँ पे एक फ़िल्टर होता है, फिर ये फ़िल्टर होके आगे ये कूलिंग कॉइल में जाता है, ठीक है। देन ये कूलिंग कॉइल में जाता है। कूलिंग कॉइल में ये, ये यहाँ पे पानी होता है, ये पानी चिल्ड पानी आता है, ठीक है, सात डिग्री टेम्परेचर, सात डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर में आता है। और ये ठंडा होने की वजह से ये एयर इसको, इस कॉइल को टच होके आगे निकलता है जब, तो ये एयर ठंडा हो जाता है। देन ये ठंडा एयर हमको गर्मी के दिन में यहाँ रूम में चाहिए होता है, तो ये कूलिंग कॉइल को हम चालू करते हैं, चिलर, चिलर से कनेक्टेड होता है, ठीक है। उसके बाद ये हीटेड एयर जो होता है ये बॉयलर से कनेक्टेड होता है बेसिकली। तो ये यहाँ पे गर्म पानी होता है, मिनिमम मतलब लगभग 50 डिग्री टेम्परेचर का होता है, ठीक है। तो ये जब हम ये यहाँ गर्म होने की वजह से ये एयर यहाँ आता है तो ये गरम गरम कॉइल की वजह से यहाँ पे हवा गर्म हो जाता है। तो गर्म हवा हमको ठंडी के टाइम में इस रूम में चाहिए होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाला बात है कि जब जब हम इस चिलर को चालू करते हैं तो हम इसको चालू नहीं करते हैं, ठीक है, ये बॉयलर को चालू नहीं करते हैं। तो अगर बॉयलर को चालू करते हैं तो चिलर को चालू नहीं करते हैं, तो एक साथ दोनों काम नहीं करता है, ठीक है। हमको इस रूम के कं, मतलब कंडीशन के हिसाब से हम इसको या इसको चालू करते हैं, यानी मौसम मौसम के हिसाब से। ये हमारा रिकंडीशनिंग एयर ये रूम के अंदर जाता है, ठीक है। ये रूम के अंदर एयर आने के बाद फिर ये रिटर्न वापस इस रिटर्न फ़ैन के थ्रू इधर आता है। आने के बाद यहाँ पे हम इसको कितना डैम्पर से सेट करते हैं कि कितना परसेंट हमको एयर वापस लेना है और कितना परसेंट यहाँ पे हम सेट करते हैं कितना परसेंट हमको एग्जॉस्ट कर देना है, ठीक है ना। तो ये था आ, मतलब वर्किंग AHU का, ठीक है ना। होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा और कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।